हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है एक और कंपैरिजन में। और आज हम कंपेयर करने वाले हैं दो गीजर्स को जो कि सेम ही ब्रांड के हैं, क्रॉम्पटन। जैसे कि आपने टाइटल देखा होगा, फर्स्ट गीजर है क्रॉम्पटन का Amica 15 litre 5 star geyser versus Arno Neo 15 litre 5 star geyser. इससे पहले कि हम इनको कंपेयर करें, इनके बीच का कंपैरिजन स्टार्ट करें, मैं क्लियर कर देता हूं कि ये वीडियो किसी भी ब्रांड ने हमें पैसा देकर इन दोनों गीजर्स का रिव्यू और कंपेयर करने के लिए नहीं कहा है, इसलिए ये पूरी वीडियो टोटली एक ऑनेस्ट रिव्यू में होने वाला है, तो प्लीज देखिएगा। हम सबसे पहले दोनों ही गीजर्स के फीचर्स एंड फंक्शंस को देखेंगे एंड then उनके बीच कंपैरिजन करते हुए आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि आपके लिए दोनों में से कौन सा गीजर बेटर होने वाला है और क्यों होने वाला है। तो चलिए अब बिना ज्यादा टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम देखेंगे क्रॉम्पटन की Amica 15 लीटर 5 स्टार गीजर्स के फंक्शंस और फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले ये 2000 वॉट्स में आता है। इसमें अगर आप वेट की बात करोगे तो ये आपको 8.3 केजी वेट मिलेगा और साथ ही 8 बार प्रेशर, जो कि नॉर्मली देखा जाए कि एक 15 लीटर 5 स्टार गीजर में आपको मिल ही जाता है 8 bar pressure. Powder coated metallic body होगी विद पॉलीमर कोटिंग के साथ। 1200 ग्राम पावरफुल हीटिंग एलिमेंट है इसमें फॉर पावरफुल हीटिंग के लिए। इसमें आपको 3 लेवल सेफ्टी भी मिलती है। सबसे पहला कैपिलरी थर्मोस्टेट, अगर आपका गीजर ज्यादा गर्म हो जाता है तो ये हीट को कंट्रोल करने का काम करता है। Second, automatic thermal cut off, इसका ओवरऑल ये काम है कि अगर आपके गीजर का पानी एक सर्टेन टेम्परेचर पे पहुंच जाता है तो आपके गीजर अपने आप बंद हो जाएगा। And finally multi functional valve, इसका काम यह है कि आपके गीजर को ये और भी ज्यादा एफिशिएंट बना देता है काम करने में। फिर उसके बाद में आपको इस गीजर में anti rust magnesium anode rod मिलती है, जिसका काम यही है कि वो रस्ट होने से आपके गीजर को बचाता है। हालांकि इस रॉड को आपको हर एक 2 साल में चेंज करवाते रहना पड़ेगा, लेकिन इसकी कॉस्ट आपको काफी कम देखने को मिलेगी अगर इसके बेनिफिट्स की बात करी जाए तो। एंड सबसे बड़ी बात, ये गीजर आईएसआई मार्क्ड है। एंड अब इसकी प्राइसिंग की बात करी जाए तो ये आपको मार्केट प्राइस में 6820 में देखने को मिलेगी करंट प्राइस में। अब इसके वारंटी सेक्शन में जाके देखें तो अपन को इसके 2 साल की प्रोडक्ट वारंटी मिलती है, साथ ही 2 साल की एलिमेंट वारंटी और 7 साल की टैंक वारंटी मिलती है, जो कि काफी अच्छी बात है। इसके कॉन्स के बारे में हम कंपैरिजन के टाइम बात करेंगे। चलिए अब सेकंड गीजर को देखते हैं, जो कि है क्रॉम्पटन का Arno Neo 15 litre 5 star geyser. इसमें भी आपको 2000 वॉट्स ही देखने को मिलेंगे जैसे पहले गीजर में मिला था, लेकिन इसमें आपको वेट थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा। उसमें 8.3 केजी था, इसमें 7.8 केजी है। बार प्रेशर दोनों में सेम है, 8 बार प्रेशर। इसमें भी आपको मेटेलिक बॉडी ही मिलती है और इसमें same 1200 gram powerful heating element मिलता है पावरफुल हीटिंग के लिए। इसमें भी आपको 3 लेवल सेफ्टी मिलती है, first capillary thermostat, second automatic thermal cut off and finally multi functional valve. इसमें भी आपको anti rust magnesium anode rod देखने को मिल जाएगा। इसमें एक और नई चीज है जो कि है नैनो पॉलीमर टेक्नोलॉजी।
जो इस गीजर का जो टैंक होता है वो नैनो पॉलीबैंड टेक्नोलॉजी से बना होता है, जो कि एक high level heating resistance and corrosion resistance दोनों प्रोवाइड करता है। ये गीजर भी आपको आईएसआई मार्क देखने को मिलेगा। एंड अब चलो इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये आपको करंटली 5798 में देखने को मिल जाता है। इसके वारंटी सेक्शन में जाते ही आपको पता चलेगा कि इसकी दो साल की प्रोडक्ट वारंटी है, दो साल की एलिमेंट वारंटी भी रहती है और पांच साल की टैंक वारंटी भी मिल जाती है, जो कि एक काफी अच्छी बात है। तो चलिए अब इन दोनों गीजर्स के बीच एक अच्छा कंपैरिजन करते हैं। वैसे ये दोनों ही गीजर्स में ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता अपन को। तो सबसे पहला जो डिफरेंस नोटिस होता है वो इनकी प्राइसिंग में होता है, जो कि है वन थाउजेंड। अब कुछ लोगों को ये ज्यादा लगेगा और कुछ लोगों को थोड़ा सा कम लगेगा, क्योंकि उनका प्राइस थोड़ा हाई रेंज का होता है और किसी का कम होता है। तो आप अपने हिसाब से देख लेना। जो सेकंड डिफरेंस आपको देखने को मिलता है कि जो Arno Neo गीजर है वो थोड़ा सा लाइट वेट है क्रॉम्पटन की एमिका से। जो तीसरा डिफरेंस नोटिस होता है यहाँ पर कि दोनों के सेम सेफ्टी फीचर्स है, बट Arno Neo में आपको नैनो पॉलीबैंड टेक्नोलॉजी मिलेगी, जो कि उसको थोड़ा और बेटर बना देती है क्रॉम्पटन के एमिका के कंपेयर में। एंड जो फाइनली डिफरेंस की बात करने वाला हूँ वो शायद इतना बड़ा नहीं है मेरे ख्याल से, बट फिर भी मैं आपको बता देता हूँ इन्फॉर्मेशन के लिए। एमिका आपको सात साल की टैंक वारंटी देता है और Arno Neo आपको पांच साल की। मेरे ख्याल से ये इतना बड़ा डिफरेंस नहीं है, मे बी आपको ये लग सकता है। इन दी एंड कंक्लूजन में यही है कि ये दोनों ही सेम गीजर्स है, आप कोई सा भी परचेज कर सकते हो, ज्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा, बट फिर भी Arno Neo थोड़ी सी बेटर चॉइस रहेगी आपके लिए because of nano polyband technology. And आपको एक मेन चीज बता देता हूं जो कि बहुत ध्यान रखने वाली बात है। अगर आपके घर में हार्ड वाटर हाई टीडीएस के साथ आता है तो आप इन दोनों में से कोई सा भी गीजर मत लीजिएगा, क्योंकि हाई टीडीएस में बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं मेटेलिक बॉडी में जल्दी रस्ट लगने के। तो मेरा तो यही सजेशन है, उसके लिए आपको एबीएस प्लास्टिक बॉडी के गीजर्स को ही लेना चाहिए। एंड आपके लिए एक बहुत अच्छी बात है, अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करते रहते हो, जो कि नॉर्मली सारे लोग करते हैं, तो अपन को बहुत मुश्किल होती है एक बेस्ट डील्स फाइंड करने में किसी भी प्रोडक्ट्स के लिए। तो डोंट वरी, तो हमने एक ऐसी वेबसाइट क्रिएट करी है जिसका नाम है Product Fire डॉट इन। इस वेबसाइट्स में आप किसी भी प्रोडक्ट्स के लिए बेस्ट डील्स फाइंड कर सकते हो और सबसे बड़ी बात प्राइस हिस्ट्री की, आप उसके पास्ट की प्राइस हिस्ट्री भी चेक कर सकते हो, जिससे कि आप कहीं ना कहीं आप ये पता लगा सकते हो कि नेक्स्ट मंथ में कौन से टाइम पर इसकी प्राइस हिस्ट्री सबसे कम होने वाली है और आपको उसी टाइम पे क्या पता बेस्ट डील्स भी मिल जाए। तो विजिट जरूर करिएगा और कोई प्रॉब्लम आए तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो गाइज आज के लिए इतना ही। दोनों ही गीजर्स की बेस्ट डील्स का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और हाँ, हमारी वेबसाइट का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप जरूर परचेस करिएगा और दोनों गीजर्स में से कौन सा पसंद आया ये कमेंट में बताइएगा। आई होप आपको ये वीडियो काफी हेल्पफुल लगी हो एंड आपकी सर्दियां थोड़ी अच्छी गुजरेंगी इन दोनों गीजर्स के साथ। तो अभी के लिए बाय, आपसे मिलता हूं मैं नेक्स्ट कंपैरिजन या फिर रिव्यू वीडियो में।